संख्या 3 है सिध किजिए कि निम्रीखित संख्या आवपड़ी में हैं यहां हमारे पास प्रस्न संख्या दूसरा है साथ अंडरूट 5 इसे हमें सिध करना है कि यह संख्या एक आवपड़ी में संख्या है तो इसको सिध करने के लिए सबसे पहले हमें मानना होगा कि माना की सा आधर विचला है अधर आधर अधर गानधर पांच के एक परीमेश होए लिख सकते हैं ना साथ अंडरूट पांच जी सकते हैं एब टा भी के रूप में या yönई परीमेश थे वसी संक्राओ कहानकिते हैं जिसको हम बाटा में लिख सकते हैं ठीक है जहां A और B सअभाज पुर्णांख है तथा B बराबर नहीं है सुने के अर्थात नीचे सुने नहीं होना चाहिए उपर सुने होगा तो चलेगा ठीक है चलिए अब आगे भरते हैं अब क्या करेंगे कि साथ अंडर रूट पांच बराबर A बटा B इसको क्या करेंगे रूट पांच को यहीं छोड़ देंगे ठीक है रूट पांच बराबर A बटा B और जब साथ यहां आएगा तो क्या हो जाएगा A हो जाएगा साथ B देखिए अब आपका सवाल किलेर हो चुका है अच्छा इसके बाद क्या है रूट अंडर पांच यहीं इसके बराबर में रूट अंडर पांच है इसका मतलब है कि जब A पर में संख्या होगी तो A भी पर में संख्या होगी ठीक है लेकिन यहां ऐसा नहीं है रूट अंडर पांच क्या होती है एक आपर में संख्या होत पुर्नांक संख्या है अताह शाल कि एब टास साथ भी एक परिमे संख्या अच्छा इसके अनुसार यह जब परिमे संख्या होनी चाहिए ठीक है इसके अनुसार रूट पांच एक परिमे संख्या होनी चाहिए परंतु रूट पांच क्या है एक और परिमे संख्या है एक और परिमे संख्या है तो हमने क्या माना था कि साथ रूट अंडर पांच एक परिमे संख्या है लेकिन यहां तो रूट पांच एक और में संख्या है ठीक है इसलिए यह आता है हमारी कल्पना क्या है तूर्टी पूर्हें की साथ रूट पाँच एक पड़ी में संख्या है इसलिए यह सीध होता है कि यह सीध होता है कि साथ रूट पाँच एक क्या है और पड़ी में संख्या है यह बहुत ही आसान प्रसंद था बस आपको इससे समझना था तो मैं उमीद करता हूं कि आपको वीडियो समझ में आ गया होगा अगर आप लोग ने इससे पहले का वीडियो नहीं